आज हम बनाने जा रहे हैं जन्माष्टमी पर बनने वाला प्रसिद्ध पकवान पाग। इसके लिए हमें यहाँ लिखी हुई ये सारी सामग्री चाहिए और इसी अनुपात में, जहाँ हमने काजू, बादाम, छुआरे, मखाने इनको हमने काट लिया है। मखानों को भूनकर फोड़ लिया गया है। इन सामग्री के कुल वज़न के बराबर चीनी लेनी है, एक किलो पाँच सौ ग्राम। तो चलिए अब बनाना शुरू करते हैं। सबसे पहले सूखी कढ़ाई में मीडियम गैस पर बीज भून लें। ये फूल जाएँगे और इनका रंग भी लाइट ब्राउन हो जाएगा। इसके बाद घी में गोंद को भून लेना है। इसे भी हल्का ब्राउन करना है। जब ये भुन जाए तो इसको अलग निकाल लें। अब बचे हुए घी में बादाम और काजू डालेंगे और उसे अच्छी तरह से भून लेंगे। जब ये भुन जाएगा उसके बाद हमारे हल्के भुने हुए जो मखाने थे वो भी हम डाल देंगे। इसको भी अच्छी तरह से मिला के एक बड़ी परात में ये सारी सामग्री हम रख देंगे। अब इसमें हम मिलाएँगे
चिरौंजी, छुआरे और किशमिश।
इन सबको मिलाकर एक तरफ रख देंगे। अब बनाएँगे चाशनी, जिसके लिए बताई गई मात्रा अनुसार चीनी लेंगे एक किलो पाँच सौ ग्राम। कढ़ाई गैस पर चढ़ा देंगे और उसमें अब चीनी डालेंगे। अब इसमें सिर्फ इतना ही पानी डालना है कि चीनी पूरी तरह से भीग जाए। लगभग साढ़े तीन कटोरी पानी इसमें डल जाएगा। अब इसे हम खूब चला लेंगे। पानी की कटोरी में इस चाशनी की एक बूंद डालें। यदि ये कटोरी में जम जाए तो मतलब है चाशनी तैयार हो गई है। अब इसमें हमें सारे मेवे डालने हैं और इसे अच्छी तरह मिलाना है। गैस एकदम धीमी कर लेंगे और इसे अच्छी तरह मिलाएँगे। अब किसी बड़ी परात में घी मल लें। पाग इसी परात में डाला जाएगा। अब सामग्री हमारी पूरी तरह से अच्छे से मिल चुकी है। गैस बंद कर दें। अब इसमें कढ़ाई की सारी सामग्री डाल दें इस परात में और कस करके दबा दें। तीन चार घंटे ऐसे ही रहने दें। पाग जम जाएगा और तैयार हो जाएगा। आशा करती हूँ पाग की ये रेसिपी आपको पसंद आई होगी।